हाँ नहीं वो पंद्रह बीस मिनट में बैठ, पंद्रह बीस मिनट खत्म करके रिकॉर्डिंग वगैरह कर ली। ओके गाइस व्हाट्स अप, अचानक से आ गया मैं, बट आज हम लोग क्या करने वाले हैं, जैसे हमने कम्युनिटी में शेयर भी किया था, आज हम स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करेंगे कि अगर आप YouTube में सक्सेसफुल होना चाहते हैं, अगर आप YouTube पे चैनल बनाना चाहते हैं और उसमें काफ़ी अच्छा करना चाहते हैं, ठीक है, अगर आप बिगिनर हैं तो आपको कौन-कौन से बेसिक टूल्स चाहिए उसके बारे में मैं आज आपको बताऊंगा। जैसे किस कौन से तरह का मोबाइल फ़ोन आपको हेल्प कर सकता है, माइक कौन सा हेल्प कर सकता है, लाइटिंग कौन सी हेल्प कर सकती है, है ना, तो उसके स्टैंड कौन सा हेल्प कर सकता है, उसके बारे में बात करेंगे। तो am I audible right now, can you please tell me? अचानक से आज मैं आ गया आज आपके Live Session के अंदर, काफ़ी लोग मुझे दिखाई दे रहे हैं। लेट्स लेट्स सी, एक बार हम लोग बात भी कर लेते हैं। ओके ओके सो आज हम लोग टूल्स के बारे में बात करने वाले हैं कि YouTube पे अगर आपको ग्रो करना है तो आपको किन किन तरह के टूल्स चाहिए। तो सबसे पहले आप लोग मुझे बताओ कि आप में से कितने ऐसे लोग हैं जो कि फ्यूचर में यूट्यूबर बनना चाहते हैं, अपनी स्किल को जो आप जानते हैं या अपने टैलेंट को YouTube पे लाना चाहते हैं। I just want to ask this question, लेकिन उससे पहले जरा चेक करते हैं कितने लोग हैं जहां पर आपके चैट्स खोल लेते हैं। चलिए let's see let's see let's see. अच्छा यहीं पर ही करना पड़ेगा। सो, कितने लोग हैं यहाँ पर जो कि यूट्यूबर बनना चाहते हैं? फाइनली जरा देखें। Okay let's open this, let's open the chats. Thank you so much for coming guys. यहाँ पे आपके चैट्स ओपन करते हैं और देखते हैं कितने लोग यहाँ पर हैं। आप ऐसे कितने ऐसे लोग हैं जो कि यूट्यूबर बनना चाहते हैं और ये जानना चाहते हैं बेसिकली कि you know हम कौन सा मोबाइल यूज़ करें या फिर कौन सा कैमरा यूज़ करें, बिगिनर के लिए क्या चीज़ सही हो सकती है, कौन से टूल्स यूज़ करें, एडिट कैसे करें। तो आज छोटी छोटी चीज़ें मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो बहुत बढ़िया, काफ़ी लोग मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, जैसे कि आ, सिंपल, किशन, इन्फॉर्म, अदिति, टीना, अजय। तो आज काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूजफुल सेशन होने वाला है, ठीक है। So tools to make your YouTube channel successful, या अगर आप बिगिनर्स हैं तो आपको कौन कौन से टूल्स की जरूरत है उसके बारे में आज मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं, स्टार्ट करते हैं। आर यू गाइस रेडी? कौन कौन है जो यूट्यूबर बनना चाहते हैं? अमेजिंग, बहुत लोगों ने लिखा कि हम। तो चलिए मैं आपको आज बताता हूं, ज्यादा समय नहीं लूंगा। सो लेट्स सी, चलिए तो आज मैं आपको डिटेल में बताता हूं, लेकिन उससे पहले ओके, अमेजिंग अमेजिंग अमेजिंग, सब लोग यूट्यूबर बनना चाहते हैं? क्या बात है, क्या बात।
YouTube के बेसिक टूल्स जो आपको अपने YouTube चैनल को वायरल बनाने के लिए चाहिए, उसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। YouTube के कौन कौन से बेसिक टूल्स है जो आपको चाहिए। सो, चलिए मैं आपको बताता हूं आज, let's start this session. YouTube के बेसिक टूल्स। सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं बेस्ट कैमरा फॉर यूट्यूबर्स, जो बिगिनर्स हैं। यहां पर है ना कॉन्फ्लिक्ट रहता है, बेस्ट कैमरा कौन सा हो सकता है जो आपको वीडियो बनाने के लिए यूज करना चाहिए, है ना। ये सवाल ये जो है बड़ा कॉन्फ्लिक्ट है, तो उसके लिए मैं आपको इसका जवाब देता हूं, आप जरा ध्यान से इसको सुनिएगा। तो सवाल यह है कि क्या हम लोग अपना YouTube का वीडियो इससे बना सकते हैं, या फिर बेस्ट ऑप्शन ये है, वो दो कैमरा दो मुझे जल्दी से, है ना, मुझे हर तरह की दूसरी लाइट भी ला के देना, वो कैमरा दो। तो हमारे लिए बेस्ट ऑप्शन क्या है, अगर कोई बिगिनर है, है ना, तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन क्या हो सकता है? क्या उसके लिए बेस्ट ऑप्शन हम्म उसके लिए बेस्ट ऑप्शन क्या हो सकता है, जरा देखिए। उसके लिए बेस्ट ऑप्शन ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है। सवाल तो पूछेंगे आप लोग कि हम क्या करें अगर हम YouTube पे वीडियो बनाना शुरू करना चाहते हैं, तो हम मोबाइल का यूज करें या ये कैमरा का? तो देखो मैं आपको इसका जवाब देता हूं। Am I audible right now? कौन कौन ये जानना चाहता है? तो आज मैं प्रैक्टिकली बात करूंगा सब चीजों के बारे में, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले तो हम कैमरा की बात कर लेते हैं। देखिए अगर आपको लगता है कि यार घर में इतना सपोर्ट नहीं है, ठीक है, और मुझे नहीं लगता कि बेसिकली मैं इतना ज्यादा पैसा खर्च कर सकता हूं, तो होता क्या है, जनरली घर पे मोबाइल होते हैं लेकिन कैमराज नहीं होते हैं। ये कैमराज वगैरह आपको घर पे नहीं मिलेंगे, लेकिन मोबाइल जरूर आपके पास होगा। वो मोबाइल भी आपकी किस्मत बदल सकता है। आजकल जो जो स्मार्टफोन्स आते हैं उनके अंदर अच्छा खासा एमपी होता है, मेगापिक्सल्स होते हैं, अच्छा खासा कैमरा होता है, तो आप उससे रिकॉर्ड सक, कर सकते हो। बाय द वे मेरी जर्नी बता देता हूं, मैंने शुरू के ऑलमोस्ट 500 वीडियोस या साढ़े पाँच सौ, छह सौ वीडियो सिर्फ मोबाइल से बनाए थे। मेरे पास सिर्फ मोबाइल था, पहले थोड़ा घटिया मोबाइल था जो कि चाइना का था, चाइनीज था, दस हज़ार रुपये का मोबाइल था। पर जब वीडियोस चलने लगे तो मैंने थोड़ा अच्छा मोबाइल खरीद लिया था, तो वो जियोनी का मोबाइल था। फिर उसके बाद तो मैंने अब जो मेरे हाथ में हैंड ये हैंडसेट है, मैं आपको नहीं कहता हूँ लेकिन आपको बताता हूँ, पहले तो स्मार्टफोन बहुत महंगे आते थे, लेकिन अब जो स्मार्टफोन है बेसिकली उनकी कीमत इतनी ज़्यादा नहीं है। आजकल अच्छे कैमरे वाला स्मार्टफोन भी आपको छः से दस हज़ार रुपये में मिल जाएगा, एम आई का आपको पता ही है, ठीक है। थोड़ा और कॉस्ट अगर आप इंक्रीज करते हो तो आपको और अच्छा मोबाइल मिल जाएगा, ठीक है। तो उन मोबाइल्स में अच्छा खासा कैमरा होता है, ठीक है। तो वहां से आप अपनी जर्नी की शुरू कर सकते हो, अपनी जर्नी स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन मैं आपसे कहूंगा कि प्लीज एप्पल के पीछे मत भागना कि मेरे को एप्पल एप्पल चाहिए, एप्पल जैसी क्वालिटी चाहिए। बिगिनर्स को बोलता हूं छह से दस हजार का मोबाइल ले लेना, माइक भी आपको बता दूंगा, आपका सस्ते में काम निकल जाएगा, वीडियो क्वालिटी भी अच्छी होती है। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपके घर वाले सपोर्ट कर रहे हैं, आपको लगता है कि वो कह रहे हैं कि बेटा जा जी ले अपनी जिंदगी, जा बेटा जा जी ले अपनी जिंदगी, अगर ऐसा कोई कहता है कि ठीक है मैं पैसा इन्वेस्ट करने को तैयार हूं, पापा कहते हैं कि जा बढ़िया कैमरा खरीद के लेके आ जा, इन दैट केस आप लोग एक हैंडी कैमरा यूज कर सकते हो, जो कि मेरे हाथ में है, सोनी का हैंडी कैमरा है। क्या है इसका?
D this is called DSLR आप डीएसएलआर ले सकते हो। सो, एक निकॉन का ये बहुत महँगा आता है वैसे डीएसएलआर पर मैं आपसे कहूँगा कि निकॉन या कैनन के कैमरास भी आप ले सकते हो जो कि तेईस चौबीस हज़ार रुपए के आ जाते हैं। बट वो आप सिर्फ़ तभी लेना जब हाँ बीस एक हज़ार रुपए में आ जाते हैं ठीक है? सो, पर वो आप सिर्फ़ जब ही लेना जब आपकी फैमिली सपोर्ट करती हो अदरवाइज़ आप इतना महँगा मत खरीदना। और अच्छी पिक्चर क्वालिटी चाहिए तो आप डीएसएलआर जैसे कैमराज की तरफ़ जा सकते हो जो मेरे हाथ में अभी सोनी जैसा। ये मैं आपको कैमरा बता देता हूँ ये कितने का है? दो लाख रुपए का कैमरा है। तो अभी जो मैंने हाथ में हैंड अभी हाथ में पकड़ा हुआ हूँ मैं ये जो कैमरा वो दो लाख रुपए का कैमरा है। और ये हाथ में जो मोबाइल पकड़ा हुआ हूँ वो सेवेंटी टू थाउज़ेंड रुपीज़ का ये मोबाइल है जो कि सैमसंग का एस टेन प्लस है। उस टाइम पे मैंने जो लिया था शायद अब सस्ता हो गया मैं भी हो सकता है कि वो मॉडल आना भी बंद हो गया। बट फ़र्क नहीं पड़ता है, आजकल के मोबाइल काफ़ी अच्छे हैं और वो आपको मेगापिक्सल में सपोर्ट करते हैं तो डजेंट मैटर आपके पास कैमरा है या मोबाइल। मैं आपसे कहूँगा कि अगर आप बिगनर्स हो तो आप मोबाइल की तरफ़ जा सकते हो और अगर आपके पास इन्वेस्ट करने को पैसा है तो आप कैमरा की तरफ़ जाओ। इनफैक्ट जो व्लॉगिंग करते हैं उनसे तो मैं स्पेशली कहूँगा कि शुरू में ज़रूर आप मोबाइल यूज़ कर सकते हो बट अगर आपके पास थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करने को है then just go with the camera ठीक है कैमरा और ब्लॉगिंग करने के लिए आपको पता ही है कैमरा एंड माइक क्या कैसा चाहिए होता है तो वो आप यूज़ कर सकते हो। तो ये बेसिक चीज़ें होंगी कैमरा को लेकर कि बिगनर्स के लिए क्या चीज़ें किस तरह से होनी चाहिए। बट अगर आपके घर वाले सपोर्ट नहीं करते हैं तो प्लीज़ इतना खर्चा मत करो। मोबाइल के थ्रू ही आप अपनी ज़िंदगी बदल सकते हो। इस इन that case आप जो हैंडी है, जैसे you know normal सस्ते मोबाइल में जो सबसे अच्छी क्वालिटी के मोबाइल है, जहाँ पर कैमरा भी आपको क्वालिटी अच्छी मिलती है, वो सैमसंग या एमआई के होते हैं। सो, वो आप मोबाइल परचेज कर सकते हो। जैसे सैमसंग का गैलेक्सी एस ट्वेंटी वन एफ़ ये जो है प्रो ग्रेड या फिर ड्यूल रिकॉर्ड इसमें क्या होता है प्रो ग्रेड है मतलब सिंगल पोर्ट्रेट मोड आप नाइट मोड बहुत सारी चीज़ें आपको मिल जाएँगी ड्यूल रिकॉर्डिंग वगैरह मिल जाएगी तो ये आप कैमराज यूज़ कर सकते हो। 12 मेगापिक्सल उसके अंदर मेन कैमरा होता है 2 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड कैमरा होता है थोड़ा शाइननेस बहुत ज़्यादा है थोड़ी कम करो ना पीछे कैमरा से। और फाइनली एट मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा होता है तो ये अच्छा है आप सैमसंग भी ले सकते हो। इनफैक्ट आप लोग अगर आप लेना चाहते हैं तो उसके अलावा एक और मोबाइल है एमआई के मोबाइल जो होता है कम कीमत पर अच्छे मोबाइल आते हैं। सो, आप उसको भी कंसीडर कर सकते हो। ओप्पो वीवो बहुत सारी कंपनीज़ हैं तो आप दैट डिपेंड्स अपॉन यू कि आप कौन सा मोबाइल लेना चाहते हो पर आप मोबाइल से अपना काम चला सकते हो इतने महँगे भी नहीं है और आपका काम भी चल जाएगा। ठीक है? तो चलिए अब मोबाइल की हमारी बात हो गई है। आप शियोमी या सैमसंग आप किसी की तरफ़ जा सकते हो है ना? दोनों ही पर इंडियन कंपनीज़ नहीं है तो वहाँ पर मेड इन इंडिया टाइप का कुछ है नहीं। पर हाँ प्रो ग्रेड में शियोमी के अंदर आपको 108 मेगापिक्सल ट्रिपल रियल कैम, कैमरा मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। अब हम बात करते हैं माइक की तरफ़। तो अगर आप बिगिनर्स हो यूट्यूबर्स हो तो कौन सा माइक आपको लेना चाहिए है ना? सो, मैं आपसे कहता हूँ कि क्योंकि आ, आप अगर सिर्फ़ सबसे पहले तो एप्पल आप लेना मत, मैं आपसे कहता हूँ इनिशियली आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करो और दूसरा एंड्रॉयड फ़ोन अगर आप यूज़ करते हो तो वहाँ पर आप माइक यूज़ करना आपके लिए थोड़ा आसान हो जाता है। एप्पल के लिए फिर आपको एप्पल के एयरपोर्ट्स लेने पड़ेंगे जो कि बहुत महँगे आते हैं। सो इन दैट केस अगर आप एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ कर रहे हो तो आप बोया का माइक यूज़ कर सकते हो। लुक एट इट, मैं अभी बोया के माइक से ही सेशन ले रहा हूँ। सो ये वायर्ड माइक होते हैं। हाँ आ, ये आ, इसका बेसिकली कहें कि कितने समय तक चलेगा तो वो कुछ कह नहीं सकते, पर ये बोया का माइक जो है ना, ये हाँ क्वालिटी अच्छी आती है, ये ऑडियो क्वालिटी अच्छी आती है बिगिनर्स के लिए, इतनी भी खराब नहीं है, इतनी भी अच्छी नहीं है, पर हाँ मिडिल स्टेज में बोया के जो माइक्स होते हैं उनको आप यूज कर सकते हो। इसके आगे एक पिन होती है जिसको आप लगा सकते हो। बोया का माइक कोई खराब पड़ा होगा, देखो वो दिखाने पर ये थोड़ा ऐसा रहता है कि ये आ, क्योंकि इसमें सेल डलते हैं और वायर्ड माइक्स हैं तो थोड़ी दिन थोड़े दिनों में, थोड़े दिन तो नहीं कहेंगे, जैसे आप वो आपके यूज पर डिपेंड करता है, महीने दो महीने तीन महीने बाद आपको बदलना पड़ता है, पर ये सस्ता ही आता है। सिक्स हंड्रेड रुपीज़ से ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ के बीच में आपको ये माइक्स मिल जाएंगे। बोया का माइक थोड़ा महंगा आता है क्योंकि क्वालिटी थोड़ी अच्छी होती है, तो आप बोया माइक पर जा सकते हो। और ये बोया माइक की खास बात ये होती है कि बोया माइक उसमें नहीं है क्या, है ना, तो बोया माइक के क्या होता है कि नीचे पिन होता है जो कि आपके ये जो ये जो है ना सेगमेंट, मोबाइल के सेगमेंट में लग जाता है, तो उसमें अच्छी तरह से वॉइस भी you know अच्छी वॉइस भी मिल जाती है जो कि साफ होती है। फिर कैमरा क्वालिटी, आपका जो मोबाइल है उसके अंदर जो वीडियो उसके साथ ही अच्छी ऑडियो भी आपको you know mix होकर मिल जाती है, आपको अलग से रिकॉर्ड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो ये खास बात है। बट कभी कभार लोगों को बहुत अच्छे you know mic चाहिए होते हैं तो और भी बहुत अच्छी क्वालिटीज़ के माइक आते हैं, पर मैं आपको प्रीफर करूंगा इनिशियल लेवल पे आप बोया का माइक ले लो, that would be great, that is fine. कोई अगर पॉडकास्ट वगैरह करता है तो आप ऐसे माइक्स यूज़ कर सकते हो। कुछ लोग ऐसे माइक्स भी यूज़ करते हैं, स्पेशली व्लॉगिंग टाइप के, व्लॉगिंग अगर आप करते हो तो आप ऐसे माइक्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है। कोडलेस माइक्स भी आते हैं लेकिन वो बहुत महंगे आते हैं। जैसे कोडलेस का माइक दिखाता हूं मैं आपको, हमारे पास बोया का माइक है जो बारह सौ रुपये का, जिससे मैं Live Session ले रहा हूँ, लेकिन हम लोग कोडलेस माइक्स माइक्स भी यूज करते हैं। कोडलेस कोडलेस जो माइक्स होते हैं बेसिकली जिसके अंदर ये बस ये ये एक वायर है जो कि आपके कॉलर पे लगेगा, अदरवाइज यहाँ पीछे कोई वायर नहीं है जो कहीं अंदर किसी में जा रहा होगा। बट ये ये सब सिस्टम आप मोबाइल में यूज नहीं कर सकते हो। इसके लिए अगर आपके पास सपोज आपके पास ऐसा कैमरा है, ठीक है, सपोज आपके पास ऐसा कोई कैमरा है, डीएसएलआर है, इन दैट केस जब आपने कैमरा पे इतने पैसे खर्च किए हैं, थोड़ा आप माइक पे भी खर्च कर लीजिए। ये कोडलेस जो माइक है बेसिकली इस कैमरा ये इस कैमरा के साथ यूज हो सकता है, डीएसएलआर के साथ ये कोडलेस माइक यूज हो सकता है। अब आप कीमत सुनेंगे तो क्या, मैंने जब कीमत सुनी थी तो मैं भी झटका खा गया था। दो लाख रुपए का कैमरा है तो ये अड़तालीस हजार रुपए का ये माइक है, कोडलेस माइक, ठीक है। तो ये इक्विपमेंट्स हैं जो कि थोड़े कॉस्टली हैं, लेकिन मैं आपसे प्रीफर करूंगा कि आप तभी खरीदो जब आपकी यूट्यूब की पहली पॉकेट, वो यूट्यूब की पहली सैलरी आ जाए और वो भी अच्छी खासी आए। मान लो आप यूट्यूब पे अच्छा खासा फेमस हो और आपने एक लाख रुपए के समथिंग कमा लिया, इन दैट केस आप you know जा सकते हो, आप एक एक करके इक्विपमेंट खरीदो। पहले महीने एक लाख कमा लिया, दूसरे महीने एक लाख कमा लिया, दो तीन महीने आपने रेगुलर दो तीन लाख चार लाख रुपए कमा लिए।
इन दैट केस आप दोनों इक्विपमेंट खरीद पाओगे जो आपकी क्वालिटी को एनहेंस करेगा, है ना। Because YouTube is all about, all about experience. आपकी वीडियो क्वालिटी कैसी है, बिकॉज क्या होता है, हाँ, आ, जो मोबाइल से आप शूट कर रहे हो वो मोबाइल में अच्छी लगेगी, लेकिन वो बड़ी स्क्रीन पे अच्छी नहीं लगेगी, फट जाएगी उसके पिक्सल्स। तो इसलिए ना डीएसएलआर वगैरह यूज होते हैं, है ना। तो वो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। तो ये डीएसएलआर और ये जो माइक्स हैं बेसिकली ये पिक्चर क्वालिटी को एनहेंस करता है। अगर कोई 4K में आपकी वीडियो देखना चाहता है तो मोबाइल से शूट किया गया वीडियो जो है 4K क्वालिटी का नहीं होता है। सो इन दैट केस आपको ऐसे डीएसएलआर में शूट करोगे तो वो 4K क्वालिटी तक भी जाएगा, जो फ्यूचर के वीडियोज माने जाते हैं आज के टाइम पे। तो वो फ्यूचर के वीडियोज हैं, वो फ्यूचर के टाइम पे भी जिंदा रहेंगे। तो 4K क्वालिटी के लिए मैं आपसे कहूँगा कि जब आप पैसे कमा लो, है ना, तब आप ज़रूर ऐसे माइक और ऐसे ये सब चीज़ें ले सकते हो, ठीक है। और भी बहुत सारे माइक्स आते हैं। ये सब माइक जो है बेसिकली वो लैपटॉप या फिर जो आप पॉडकास्टिंग कर रहे हो, आपके पास दूसरे टाइप के कैमराज हैं, तब आप यूज़ करते हो, ये आप माइक्स यूज़ कर सकते हो। रॉड माइक्स होते हैं, ठीक है, ये आप यूज़ कर सकते हो, बट मैं इनिशियली प्रीफर नहीं करूंगा। मैं आपसे कहूंगा कि जब आप कमा लो तब यूज़ कर देना। अभी सिर्फ ऐसे यूज़ करो जिसके अंदर बोया टाइप के माइक्स होंगे, एक पिन होती है जो मोबाइल के अंदर जाती है, दूसरा आप कॉलर पे लगाओ, हो गया आपका काम। तो ये बेस्ट माइक्स हैं। अब हम बात करते हैं लाइटिंग की। यूट्यूबर्स के लिए लाइटिंग, तो ये सवाल है ना काफी बार पूछा जाता है, बहुत सारे ऐसे लोग हैं। मैं यहाँ सॉफ्टवेयर भी बताऊंगा, everything I will tell you. So यहाँ पर अब हम बात करते हैं किस तरह की लाइटिंग आपको चाहिए। तो देखिए वो डिपेंड करता है कि आप डे में शूट कर रहे हैं कि नाइट में, ठीक है। सो अगर आप डे में शूट कर रहे हैं तो मैं आपसे कहूंगा कि सनलाइट जैसी लाइटिंग आपको कहीं नहीं मिल सकती। आप बस इतना ध्यान रखिएगा कि आप ये देखिएगा कि सन कहां से राइज हो, मतलब सन की पोजीशन क्या है। बस अगर आप सन की पोजीशन के सामने आप खड़े हो जाइए, कैमरा वहीं लगा दीजिए। आप कभी गौर करिएगा, आप जब लाइटिंग करते तो कैसे करते हैं, आपको गौर करना, ये कैमरा है और वो आप सामने बैठे हो तो लाइट यहीं तो लगाते हो, लाइट यहीं लगाते हो, ये कैमरा है, ये लाइट है और आप सामने बैठते हो। बस सेम सिचुएशन आपको करनी है। ये कैमरा है, यहाँ सन है और आप सामने बैठे हो, तो आपको सन के सामने रहना है। सन की पोजीशन कहीं भी है, वो नॉर्थ में है, ईस्ट में, वेस्ट में, साउथ में, बस आपको ध्यान रखना है आप एक अच्छी सिचुएशन पे बैठ जाओ। मान लो आपको सन दिखाई दे रहा है तो बेसिकली बस आपको सन के नीचे कैमरा रख देना है। सन और कैमरा ऐसे होने चाहिए, ये तो आपको इतनी समझ तो पक्का होगी ही। और सामने आप बैठ जाओ कॉर्डलेस माइक लेके या फिर बोया का माइक लेके रिकॉर्ड कर लो, ठीक है। तो सन से अच्छी लाइटिंग कोई नहीं दे सकता, उससे अच्छी नेचुरल लाइटिंग कोई भी नहीं दे सकता, ठीक है। लेकिन मान लो आप डे में शूट नहीं कर रहे, नाइट में शूट कर रहे हो, अगेन उसके लिए भी आपको इस कैमरा के जस्ट ऊपर या जस्ट साइड में आपके फेस के ऊपर लाइटिंग चाहिए। मेन होता है आपके फेस के ऊपर लाइट आए, ठीक है, जिससे आप जो डार्कनेस है, जो ब्लैकनेस है वो खत्म हो जाए। इन दैट केस आप अलग अलग तरह के लाइटिंग टूल्स है जो आप यूज कर सकते हो। अधिकतर लोग जो है रिंग लाइट यूज करते हैं, मैं आपसे कहूंगा कि आप लोग रिंग रिंग लाइट यूज करिए। सो, ये रिंग लाइट है जो आप यूज कर सकते हैं, जरा ध्यान से इसको देखिएगा। So this is the ring light जो आप यूज कर सकते हैं। अगर आप देखिएगा ये रिंग लाइट है हमारे पास भी है, तो काफी इंटरेस्टिंग। मैं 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 कोशिश करता हूँ इसको चला के दिखाऊं। इसका वायर कहाँ है?
आ जाओ हमारे DOP Daniel, why you are afraid of, please come, I will introduce to you my, या look at this is Daniel DOP. अब आपको ये दिखाता हूँ आज प्रैक्टिकली, आज हम सारा प्रैक्टिकल वर्क करवा रहे हैं। पता नहीं यूट्यूब हमें कब तक सपोर्ट करे, जब तक देखिए दिख रहा है सब लोगों को। अभी हमने लाइट जलाया, तो अगर मैं लाइट जलाया तो मैं लाइट के पीछे थोड़ी ही बैठूंगा, मैं लाइट के आगे बैठूंगा जाकि मेरे फेस पर लाइट आए। Are you getting my point? और बस उसको एडजस्ट करना है ताकि मैं अच्छा दिखूं। Are you getting my point? इस तरह इस तरह से एडजस्ट करो ताकि मैं अच्छा दिखूं। एक दो बार में एडजस्टमेंट में एडजस्टमेंट हो जाएगी। सो ये रिंग लाइट है जो अभी जल रही है। अच्छा, अब ये जो रिंग लाइट हमने ली है बेसिकली, अगेन ज़्यादातर रिंग लाइट जो है चाइना बेस्ड होती हैं। अब इसमें आप क्या कर सकते हो, इनकी लाइटिंग को चेंज भी कर सकते हो, है ना। इस तरह से आप लाइट की स्ट्रेंथ को चेंज कर सकते हो। ये वाइट है, थोड़ा सा डस्टी भी हो सकती है लाइट, है ना, इंटेंसिटी को चेंज कर सकते हो। तो ये दोनों ऑप्शन होते हैं। ऐसी अगर कोई रिंग लाइट लेके आते हो दैट वुड बी ग्रेट। और उसमें कुछ नहीं करना आपको, ये जो रिंग लाइट दिख रही है बस उस रिंग लाइट के बीच में आपने अपने मोबाइल को रखना है ऐसे, ये देखिए ऐसे करके शूट करना है। रिंग लाइट का मुंह उधर, मोबाइल का कैमरा उधर, ऐसे करके शूट होगा, है ना। ये तो सबको पता ही होगा। बट और अगर ये मोबाइल नहीं है तो आप ये वाला कैमरा होगा तो आप यहाँ पे रख दो, ऐसे करके आप शूट करोगे। स्टैंड्स आते हैं इसके, मोबाइल के और रिंग लाइट के स्टैंड्स होते हैं, बड़े कॉमन स्टैंड्स हैं, वो आपको मिल जाएंगे। जब आप रिंग लाइट लेने जाओगे तो आपको इसका स्टैंड भी मिल जाएगा। आपको अगर ये डीएसएलआर है तो उसके स्टैंड्स आते हैं, तो स्टैंड स्टैंड पर लगा दो। इनफैक्ट रिंग लाइट का एक स्टैंड होता है और यहाँ पर उसने ऑप्शन दे रखा है कि यहाँ पर आप कैमरा को फिट कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैंडी है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पर कैमरा फिट कर सकते हो। तो इस तरह से आप इन इक्विपमेंट्स को एडजस्ट करते हो। Are you getting my point? हाँ, तो अब मान लीजिए कि भाई आपको ये रिंग लाइट तो होती है ज़्यादातर, आ, मतलब ये रिंग लाइट है स्पेसिफिकली इंस्टाग्राम टाइप के रील्स और shorts बनाने के लिए। बट अगर आपको ऐसी, और ये इनका साथ इनके साथ एक प्रॉब्लम रहता है कि ग्लेयर्स मारती हैं, लेकिन आपको फ्लश लाइट टाइप की चाहिए जो कि ग्लेयर्स ना मारे। इन दैट केस आपको मैं एक और ऑप्शन देता हूं। यहाँ पर दूसरा ऑप्शन क्या है जरा देखें। सेकंड ऑप्शन है, आइए डैनियल हमारे साथ आइए, ये हमारे आज के, ये है हमारा सेकंड ऑप्शन जो कि फ्लैश लाइट्स हैं, फ्लैश नहीं बोलेंगे, फ्लैश लाइट्स हैं। तो ये क्या करती हैं, ये जो यू नो लाइटिंग है उसको स्कैटर करती है। Are you getting my point? ये लाइट है देखो जल रही है अभी, ठीक है। तो ये लाइट को स्कैटर करती है बेसिकली, वो एकदम से फोकस नहीं करता चेहरे पे। ये देखो, ये देखो, है ना। सो ये ये इससे ग्लेयर नहीं आता है। ये ये ग्लेयर वाली जो, मैं ऐसा नहीं कहता हूं कि पूरी तरह से ग्लेयर खत्म हो जाएगा, बट इससे ग्लेयर नहीं आता है जो कि रिंग लाइट से आता है। तो वो जो प्रॉब्लम है यहाँ पे खत्म हो जाती है। ये पर्दा है, एज you know, पर्दे के ऊपर लाइट पड़ेगा तो वो क्या करेगी, उसको फैला देगी लाइटिंग को। अरे गेटिंग माई पॉइंट? तो ये जो जॉनसन की लाइट्स है, जो आप ये लाइट्स बड़ी सस्ती आती है, ज़्यादा महंगी नहीं है, आप इन लाइट्स को परचेज कर सकते हो, उनके साथ स्टैंड भी आता है, तो आप ये ले सकते हो। ये मोबाइल में आप बोया का माइक लगा रहे हो तब भी ले सकते हो। ये जो लाइट्स हैं बेसिकली आप परचेज कर सकते हो, ठीक है। अब आप ये सोचो कि मैंने एफिलिएट मार्केटिंग चालू करी है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए होंगे इनके, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। मैं सिर्फ आपकी नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोई इनके लिंक नहीं दिए हुए हैं। मैं आपसे कहूंगा कि आप जाओ, जो भी साइट आपको पसंद हो, आपको जो भी इक्विपमेंट ठीक लगे वो खरीद लेना, नहीं खरीदो तो आपकी मर्जी है, पर मैं आपको सिर्फ नॉलेज के लिए बता रहा हूँ, क्योंकि मेरे को सिर्फ नॉलेज बांटनी है। पता नहीं यूट्यूब कब तक जिंदा रहेगा, लेकिन यूट्यूब मैं चाहता हूँ कि हर कोई यूट्यूबर बन जाए। इन दैट केस मेरे पास जो आया नॉलेज है या जो भी है मैं आपको बता देना चाहता हूँ। सो फाइनली ये है एक लाइट जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है। तो रिंग लाइट और ये दो ऑप्शंस आपके पास है ना। अब मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ जिससे अगर आपके पास आगे थोड़ा और पैसा वैसा आप दे ले लो, मतलब आप इन्वेस्ट करना चाहो तो आप जो फेस है, फेस को, फेस पे और चमक अगर आपको चाहिए, इन दैट केस को आप बोलते हैं रिफ्लेक्टर। तो एक रिफ्लेक्टर भी आप ले सकते हो। तो this is the reflector जो कि बेसिकली कहां पर यूज होता है, फोटो शूट्स में यूज होता है, बिल्कुल सही बात है। बट आप क्या कर सकते हो, ये फोटो शूट्स ऑब्वियसली आपको थंबनेल बनाने हैं तो आपको क्या है, आपको चेहरे पे चमक तो चाहिए ही, फोटो शूट करवाओगे ही। इन दैट केस आप ऐसे रिफ्लेक्टर यूज कर सकते हो जो कि दो तरह के शेड में आते हैं। तो ये रिफ्लेक्टर है बेसिकली जो कि लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। यहां पर देखिए लाइट होगी ना जहां पर वो रिफ्लेक्ट कर देगा, ऐसे जैसे आप जहां पर ये लाइट है उसको रिफ्लेक्ट करेगा ताकि वो चेहरे पर आए। ये गोल्डन शाइन भी दे सकता है, अभी ये सिल्वर शाइन में है। आर you getting my point? ये आपको गोल्डन शाइन भी दे सकता है। अगर मैं इसको खोल देता हूं then you will see there is a silver shine as well. तो आप थंबनेल बनाते हो तो ऑब्वियसली आपको थंबनेल बनाने के लिए अच्छी अच्छी फोटोज भी तो चाहिए, और अगर आपको थंबनेल बनाने के लिए अच्छी अच्छी फोटोज चाहिए इन दैट केस आप क्या कर सकते हो, ऐसे रिफ्लेक्टर्स का इस्तेमाल कर सकते हो जिससे आपके चेहरे पर और नूर आ जाएगा, एज वी कैन से कि और नूर आ जाएगा, है ना। सो फाइनली uh, ये कुछ चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाहता था, और अभी सॉफ्टवेयर के बारे में बताऊंगा जो आप यूज कर सकते हो, एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स। तो ये रिफ्लेक्टर है जो कि बेसिकली क्या करेगा, आपको आपके चेहरे पर और नूर लाने में आपको मदद करेगा, है ना। सो अगर आप चाहते हैं तो आप जरूर इसको ले लीजिएगा, ज्यादा महंगा नहीं आता है, पर आप तब लीजिएगा जब आपको लगता है कि हाँ हम वीडियो तो बना ही रहे हैं बट थंबनेल में फोटो अच्छा नहीं आ रहा है, मेरा मजा नहीं आ रहा है, है ना, और आपको ढीली जरूरत पड़ती है, आप अलग अलग तरह के फोटोज लो। और ऑब्वियसली आप लोगों के सर इसकी क्या जरूरत है, आपको बता देता हूं। जब आप यूट्यूबर बनते हो तो आप सोशल मीडिया, बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे भी आपको होना जरूरी है। तो अगर आप इंस्टाग्राम पर भी हो, मतलब मेरी तो मजबूरी है कि मेरे को वीडियोज ही डालनी पड़ती हैं, अदरवाइज अगर आप इंस्टाग्राम पर भी हो, देखिए ये गोल्डन ग्लेयर्स है, गोल्डन ग्लेयर, सिल्वर ग्लेयर्स, दो ऑप्शंस होते हैं इसके अंदर। तो ये इसको रिफ्लेक्टर बोलते हैं जो कि आपके चेहरे पर नूर ला के दे देगा, सोने के जैसा चमकेगा <laughs> नहीं तो।
आप अगर इंस्टाग्राम पे भी बहुत अच्छा करना चाहते हो तो आपको अपनी अच्छी अच्छी फोटोज डालनी पड़ेंगी। आपको क्या करना पड़ेगा, आपने मंडे टू फ्राइडे वीडियोस बनाई, सैटरडे संडे फोटो शूट किया अच्छे अच्छे जगह पर जाकर, ये रिफ्लेक्टर लेके आप क्या कर सकते हो, बहुत अच्छी अच्छी, मतलब ये हेल्प करता है एनहेंस करने में। आई एम नॉट सेइंग कि इससे अच्छी आ जाएगी, बट इससे इससे क्या होता है, एनहेंस होती है आपकी फोटो, एनहेंस होती है आपके लाइटिंग, एनहेंस होती है चेहरे पर जो नूर आता है वो ऐसी छोटी छोटी चीजों से आता है, एक साथ मिल के आता है। तो ये चीजें काफी हेल्प करती हैं, तो इसको रिफ्लेक्टर बोलते हैं, है ना। सो ये है लाइटिंग की हम लोग बात कर लेते हैं। For beginners I must say कि जरा आप ध्यान से देखिएगा, जो बेस्ट लाइटिंग है वो तो मैंने आपको दिखाई, जॉनसन की ये लाइट्स ले सकते हो, ये थोड़ी कॉस्टली आती है, इसको अम्ब्रेला लाइट बोलते हैं, बट आप रिंग लाइट भी ले सकते हो जो कि यहाँ पर है। और उसके अलावा ना ये ये लाइट्स तो बहुत ज्यादा महंगी आती है, ये इलेक्ट्रॉनिक लाइट्स हैं जो कि काफी ज्यादा कॉस्टली आती है, मैं इनको प्रेफर नहीं करूंगा। ये एलईडी एलईडी लैंप्स है जो कि तभी फ्लैश जनरेट करता है जब आप कैमरा को ऑन ऑफ करते हो, ठीक है। तो ऐसी लाइटिंग मैं प्रेफर नहीं करूंगा, ये शूट के लिए होती है जनरली। बाकी आप अगर वीडियो शूट करना चाहते हो तो आप ऐसी वीडियोस इसे ऐसी लाइटिंग से काम चला सकते हो। नाउ अब हम बात करेंगे किसके बारे में, now we will talk about best lighting हम लोग बात कर रहे हैं। तो फाइनली रिंग लाइट में प्रेफरेबल है, बेस्ट ऑप्शन है। इसके अलावा लाइट फ्रॉम डिफरेंट एंगल्स वो आप ले सकते हो, जो कि जॉनसन्स की मैंने आपको बताई, रिंग लाइट बेटर है, वो आप ले लो, उससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता। नाउ अब हम बात करेंगे किसकी, best editing software for YouTuber. यार आप वीडियो बनाओगे, ऐसा तो है नहीं वीडियो को ऐसे ही डाल दोगे, ये तो Live Session है, अब इसमें तो कोई कट कुट होते नहीं है। लेकिन अगर आपने वीडियो रिकॉर्ड करा है, इन दैट केस आपको एडिट भी करना पड़ेगा, और एडिट करने के लिए ज्यादातर लोगों के पास मोबाइल तो सबके पास होता है। तो अगर आपके पास देखो कैमरा है तो आप लैपटॉप में उसको डालोगे मेमोरी कार्ड से, फिर उसको एडिट करोगे, उसके लिए फिल्मोरा वगैरह यूज कर सकते हो। लेकिन मैं कहता हूं आप मोबाइल से ही शूट करो, मोबाइल से ही एडिट कर लो, इससे अच्छा ऑप्शन क्या हो सकता है। आपने मोबाइल लिया, मोबाइल से शूट कर लिया, मोबाइल से एडिट कर लिया, इससे अच्छा तो कुछ हो नहीं सकता ना। तो मैं सॉफ्टवेयर बताता हूं आपको जो कि हमने बेसिकली मैंने खुद मैं यूज करता हूं अपने मोबाइल के अंदर, that I will tell you. So in that case I must say कि आपको क्या करना है, बेस्ट एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स में आता हूं जो कि मैं फ्रिक्वेंटली यूज करता हूं मेरे मोबाइल में, वो है इनशॉट, ठीक है। बाकी आप कुछ भी यूज कर सकते हो, मैं इनशॉट को यूज करता हूं क्योंकि वो बहुत ही सिंपल टू यूज है और हैंडी है, ठीक है। तो इनशॉट मेरे मोबाइल में है, मैं उस पर क्लिक करता हूं, वीडियो पे जाऊंगा। इनशॉट में आप वीडियो, फोटो, कोलाज कुछ भी बना सकते हो। वीडियो पे क्लिक करो, न्यू वीडियो पे क्लिक करो, बस हो गया आपका काम, अब आप कर सकते हो। Are you getting my point? So ये चीजें हैं, आप आ, क्लिक करिए किसी भी वीडियो को, उस पर क्लिक करिए, ये वीडियो आपका आ गया। आप इस बहुत सारे ऑप्शन दिए होते हैं, आप रेशो चेंज कर सकते हो, ठीक है, आप म्यूजिक ऐड कर सकते हो, ठीक है, आप यहाँ पर स्टिकर्स ऐड कर सकते हो, बहुत सारे स्टिकर्स का ऑप्शन दिए हुए हैं। इसके अलावा टेक्स्ट ऐड कर सकते हो, कुछ लिखना है तो ऊपर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है वो आप ऐड कर, वो आप चेंज भी कर सकते हो। इसके अलावा फिल्टर ऐड कर सकते हो, और इसमें ग्रीन स्क्रीन को हटाने का भी ऑप्शन है इन शॉर्ट के अंदर, जो कि लोगों को नहीं पता, अभी अपडेट हो गया है। सो ग्रीन स्क्रीन अगर आपके पास कोई वीडियो है तो आप क्या कर सकते हो, वहां पर ग्रीन स्क्रीन वाली वीडियो को लेकर ग्रीन स्क्रीन पीछे से हटा भी सकते हो, ये भी ऑप्शन है। पिप बोलते हैं, पीआईपी ऑप्शन है उसके अंदर, वो भी है।
तो ये सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। और स्प्लिट का ऑप्शन है, प्री कट का ऑप्शन है, डिलीट का ऑप्शन है, बैकग्राउंड चेंज करने का ऑप्शन है, स्पीड इंक्रीज डिक्रीज करने का ऑप्शन है, क्रॉप करने का ऑप्शन है, वॉल्यूम बढ़ाने का ऑप्शन है, वॉल्यूम धीरे करने का ऑप्शन है और डुप्लीकेट वीडियो ऐड करने का ऑप्शन है। बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं और इतने हैंडी हैं कि एक ही जगह पे सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, आप जो अप्लाई करना चाहो कर सकते हो। ये इन शॉर्ट की सबसे खास बात है कि कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। जनरली बहुत सारे टूल्स में क्या कॉम्प्लिकेशंस बहुत होती हैं, यूज नहीं कर, पता ही नहीं होता कि वो ऑप्शन कहाँ है। लेकिन इन शॉर्ट में ऐसा नहीं है, इन शॉर्ट में एक ही लाइन में सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो मुझे बड़ा हैंडी लगता है। बट बहुत लोग बोलते हैं कि जो काइन स्टार है वो भी अच्छा है, आप काइन स्टार भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन इसमें यह है कि इन शॉर्ट वाला आपको कभी कभार इन शॉर्ट का यहाँ पर लोगो दे देता है, उसको हटाने के लिए आपको फ्री रिमूवल भी है, जिसमें आपको ऐड देखनी पड़ती है या फिर उसको परचेज कर लो। बट आप ऐड देख लोगे तब भी वो फ्री में रिमूव कर देगा उसको। तो आप क्लिक करोगे और उसको मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ। सपोज आप चाहते हो कि
बोलो हाय थर्टी नाइन केजीज राइट?
अगर आप कहते हो कि भैया मेरे पास तो पैसे भी नहीं देने को, टाइम भी नहीं है ऐड देखने को, इन दैट केस मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ जो आपको कहीं नहीं सुनने को मिलेगी। क्या करना है आपको, अगर आप वीडियो अगर आप वीडियो एडिट कर रहे हो और इन शॉर्ट में कर रहे हो, ट्रिक बताता हूँ ध्यान से सुनना। आपको क्या करना है, सबसे पहले अपना इंटरनेट बंद कर लो अपना। अगर आपने अपने मोबाइल का इंटरनेट बंद कर लिया तो आपका जो इनशॉट का लोगो है वो बिना ऐड के हट जाएगा। <laughs> ये ये चीज मैंने एक्सप्लोर करी है बहुत बार। अभी तक अभी तक जब तक ये जो बग है इनशॉट को पता नहीं लगता तब तक आप भी यूज कर सकते हो, तो आपका टाइम बचेगा। बस इसके लिए आपको इंटरनेट बंद करना पड़ेगा। तो वो थर्टी सेकंड का जो टॉर्चर है, जो ऐड है, वो आपको नहीं देखनी पड़ेगी। बस इंटरनेट बंद कर लेना, बिकॉज इसका ये सिस्टम है कि इंटरनेट ऑन होगा तो वो ऐड दिखाएगा, इंटरनेट ऑन नहीं होगा तो ऐड नहीं दिखाएगा। तो ये इंटरेस्टिंग चीज है जो कि आपको इन शॉर्ट में देखने को मिलती है। Are you getting my point? Yes. तो इन शॉर्ट है बेस्ट टूल मैंने अपने मोबाइल में लगा रखा है। बट अगर आप चाहते हो तो आप क्या कर सकते हो, इसके अलावा काइन मास्टर है वो ले सकते हो, फिल्मोरा का एप्लीकेशन आता है वो ले सकते हो। लैपटॉप में अगर आप कर रहे हो तो सबसे जो फिल्मोरा का जो लैपटॉप वर्जन आता है वो उसे यूज कर सकते हो, वो बहुत ही सिंपल और हैंडी है। बट अगर आप बहुत ही you know perfect star हो कि मेरे को तो बहुत कुछ आता है प्रो, इन दैट केस आप अडोबी यूज कर सकते हो। सो, ये सारे ऑप्शंस हैं आपके पास जहां पर आप एक्सप्लोर कर सकते हो चीजों को। लेकिन मैंने आपको किस किस के बारे में बताया, मैं आपको बताया कैमरा कौन सा यूज करना है, माइक कौन सा यूज करना है, और camera and then mic and then मैंने आपको बताया लाइटिंग कौन सी यूज करनी है, सॉफ्टवेयर कौन से यूज करने हैं। ये तो मैंने आपको बेसिक चीजें बताई। लेकिन अगर आप चाहते हो इनसाइट्स यूट्यूब पे किस तरह से ग्रो किया जाए, किस तरह से एसईओ किया जाए, किस तरह से टाइटल लगाया जाए, किस तरह से you know hashtags use किए जाए, और और अंदर की इन डेप्थ नॉलेज, और अगर आप वाकई में, क्योंकि वो इन डेप्थ नॉलेज होगी तो आप अच्छे यूट्यूबर बन जाओगे, no doubt. In that case मैं आपके लिए बहुत ही अमेजिंग आज की एक ऑफर लेके आया हूं जो आप लोगों को ध्यान से सुननी है। जब इतना कुछ मैंने आपको बताया है, इससे भी कहीं गुना ज्यादा मैंने हमारे कोर्स में बताया है। हमारी A2 App का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आपको वहां पर YouTube का मास्टरी कोर्स मिलेगा। और आज जितने भी लोग अभी ये सेशन देख रहे हैं उनके लिए हमारे पास एक स्पेशल है, एक स्पेशल डे है आपके लिए। आप लोगों के लिए स्पेशल ए ट्वेंटी कूपन है। स्पेशल याद रखिएगा, S P E C I A L, special Arvind Arora यानी A A twenty, special A twenty coupon है। इस कूपन कोड को जैसे ही आप यूज करोगे हमारी A2 App पर, आप किसी भी कोर्स पर 20% डायरेक्ट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, चाहे वो स्टैंडर्ड कोर्स हो चाहे प्रीमियम कोर्स हो। इन दैट केस आपको सिर्फ क्या करना है, सबसे पहले आप गूगल के प्ले स्टोर पर जाइए और गूगल के प्ले स्टोर पर जाकर ऊपर लिखिए A2 App। अच्छा, मैंने नेट बंद कर रखा है तो मैं आपको बता देता हूं, यहां पर मैं खोलता हूं इसको, let's see that. Play store पर गए, उस पर A2 App लिखा, आपको ऊपर ऊपर 4.8 रेटिंग के साथ A2 App दिखेगा, जिसे आपको डाउनलोड करना है और ओपन करना है। ओपन करोगे तो सीधे आपको यहां पर ऊपर कोर्सेज दिखेंगे। आप अगर ये कूपन कोड यूज करते हो स्पेशल ए ए ट्वेंटी, आपको हर एक कोर्स पर, चाहे वो स्टैंडर्ड कोर्स हो प्रीमियम कोर्स हो, आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा। YouTube का मास्टरी कोर्स आप लोग जरूर लीजिएगा। मैं आपको बताता हूं, यहां पर नीचे आप जाएंगे तो यहां पर YouTube का how to grow on YouTube, ये प्रीमियम कोर्स है, 499 का लाइफ टाइम वैलिडिटी है नीचे, लेकिन उसके स्टैंडर्ड कोर्स भी है। और नीचे जाएंगे तो स्टैंडर्ड कोर्स मिलेगा जिसकी 1 ईयर वैलिडिटी है। वहां पर how to grow on YouTube ये 199 का कोर्स है, तो 499 का कोर्स जो है बेसिकली वो लाइफ टाइम वैलिडिटी के लिए आ रहा है, लेकिन 199 का कोर्स है 1 ईयर वैलिडिटी के लिए आ रहा है। इसमें आपको बथेरी चीजें मिलेंगी, जो सीक्रेट्स जो मैंने आज तक तेरह अपने सात आठ साल के करियर में, यूट्यूब करियर में सीखा है, वो सब मैंने इस कोर्स में डाल दिया है। आप एक बार एक्सप्लोर जरूर करना। इसके अंदर आपको देखो सारे लेक्चर्स अभी अपलोडेड हैं, आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ एड टू कार्ट करके 199 जब आप एड टू कार्ट करेंगे, चेकआउट करेंगे, तो यहां पर आप जब अपना स्टेट भरेंगे, यहां पर आपको प्रोमो कोड डालना है। फ्लैट 20% ऑफ आप स्टैंडर्ड कोर्सेज पे ले सकते हैं, वो फ्लैट 20 अप्लाई कर सकते हैं, या फिर मैंने जो अभी दिया है स्पेशल, ठीक है, S P E C I A L, special A A twenty आप अप्लाई करिए। और जैसे ही आप अप्लाई करेंगे, ठीक है, जैसे ही आप अप्लाई करेंगे, अच्छा जैसे ही आप अप्लाई करेंगे आपको 20% ऑफ मिल जाएगा। सो इन दैट केस मैं आपसे कहूंगा आप प्रीमियम कोर्स पर आप जाइए, स्पेशल कोर्स पर आप जाइए, इस कूपन को आप यूज करिए या फिर फ्लैट 20 यूज करिए, आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा और उसमें आप पूरे के पूरे यूट्यूब के मास्टरी कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं और बहुत सारी चीजें सीख सकते हैं वहां पर। तो जो आज मैंने आपको नॉलेज दी वहां पर अगर आपको लगता है कि वो नॉलेज वर्थ इट थी तो मैं आपको बताता हूं इससे भी अमेजिंग चीजें। यहां पर तो मैंने 15-20 मिनट ही बताया, लेकिन वहां पर मैंने डिटेल में 6 घंटे वहां पर डिस्कशन किया है कि यूट्यूब पे आप किस तरह से ग्रो कर सकते हैं। और ये सिर्फ 400 या 500 रुपए, 500 रुपए का कोर्स है, 20% उसमें ऑफ है, तो आपको ये 440 रुपीज अराउंड में मिल जाएगा, four, four, four thirty, four twenty rupees में मिल जाएगा। तो सिर्फ 430, 440 रुपए में आप YouTube की पूरी मास्टरी को सीख सकते हैं। हमारी A2 App को डाउनलोड करें। इनफैक्ट ये को, ये जो कूपन कोड है वो किसी भी कोर्स पर लग जाएगा, तो प्लीज आप एक बार जाइए, एक्सप्लोर करिए, स्पेशल A20 कूपन को एक्सप्लोर करिए और उसके बाद आप किसी भी कोर्स को ले सकते हैं। वहां पर सिर्फ मेरा ही कोर्स Live नहीं है, कौन-कौन से कोर्सेज हैं। दुष्यंत का एक कोर्स है जो कि ट्रेंडिंग वीडियो यूट्यूब पे कैसे बनाई जाए उसका कोर्स है, जिसकी फीस है 499 लाइफ टाइम वैलिडिटी के लिए, 199 वन ईयर वैलिडिटी के लिए। कोई भी कोर्स पे आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अमेजिंग कोर्स है, बहुत अच्छे फीडबैक आ रहे हैं। ट्रेंडिंग वीडियो कैसे बनाया जाए खुद ट्रेंडिंग मैन आपको बताएंगे। बेसिकली ये खुद ट्रेंडिंग में रहते हैं, हर बार इनकी कोई ना कोई वीडियो। शिखा द आर्ट क्वीन आपको किस तरह से आर्ट को आप सीख कर यूट्यूब पे फेमस हो सकते हैं, इसके भी कोर्सेज अवेलेबल है हमारे ऐप पर। वीडियोस चढ़ चुके हैं, अगर आपने एक्सप्लोर नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। 499 एंड 199 का कोर्स है। इसके अलावा अगर आप फूड व्लॉगिंग में अपना करियर बनाना चाहते हैं, so there is a much awaited most important course, इनके वीडियोस डल चुके हैं। वह 599 में एक कोर्स है, 20% ऑफ मिल जाएगा आपको, और 199 का कोर्स है जिसमें आपको 1 ईयर का वैलिडिटी मिलेगा। आप यहां पर भी इस कूपन कोड को यूज करके, और finally how to grow on YouTube जो मेरा है, इसमें 499 का आपको प्रीमियम कोर्स और 199 का स्टैंडर्ड कोर्स है, वहां पे आप कूपन कोड यूज कर सकते हैं। And finally there is one more thing जो मैं आप लोगों से कहना चाहता हूं। अभी रिसेंटली हम लोगों ने एक बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही अमेजिंग कोर्स लॉन्च किया है, और उस कोर्स का नाम क्या है? उस कोर्स का नाम है, यस, यहां पर भी हम दिखा रहे थे, उस कोर्स का नाम है स्टार्टअप कैसे स्टार्ट करें। ये Live कोर्स मेरा शुरू होने वाला है, how to start your startup from 0 to 1। अगर आपके पास कोई बिजनेस आइडिया है तो ये how to start your startup on 0 से 1, ये कोर्स हम लॉन्च कर चुके हैं। बहुत सारे लोगों ने प्री बुकिंग कर ली है, ये Live Session शुरू हो जाएंगे और आपको मजा आ जाएगा, ऐसे ऐसे लोगों से मिलवाएंगे। इसका पहला सेशन, अ, 26 को डलेगा, लेकिन उससे पहले प्री सेशन जो है वो कल है। अर्जुन देशपांडे हमारे साथ इसको ज्वाइन करेंगे। और अगर आपके पास कोई, आप बिजनेस शुरू करना चाहते हो इन फ्यूचर, अगर आपको लगता है कि मेरे को धंधे में मन लगता है और मुझे सीखना है इसकी बारीकियां क्या है, आपको जानना है कि किस तरह से फंड रेज किए जाए, तो ये सारी चीजें हम लोग इसमें सिखाने वाले हैं। इनफैक्ट इस कोर्स में आपको वो 2.5 करोड़ रुपीस की टेक्निकल फंडिंग मिलेगी पचास ऐसे आइडियाज को जो कि बहुत अमेजिंग होंगे, ठीक है। तो ये टाइप है हमारा A2 App का स्टार्टअप के थ्रू, तो आपको ये सब चीजें वहां पर मिलेंगी। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो A2 App को एक्सप्लोर जरूर करना, आपको मजा आ जाएगा। सो गाइज आज के सेशन को खत्म करते हैं। मैं इंस्टाग्राम पर भी हूं, अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो then you can ask. A2 motivation हमारा चैनल है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ऐसी अमेजिंग वीडियोस हम लोग लेते आएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सबके लिंक गिवन है, आप जाइए एक्सप्लोर करिए, लिंक आपको ऐप का भी मिल जाएगा वहां पे। So please go there, explore it, आपको बहुत अमेजिंग लगेगा, आपको मजा आ जाएगा। Just go and do that man, क्योंकि it's not about that 400 500 rupees पर उससे आप पचास हजार से लेके पांच लाख रुपए तक कमा सकते हैं, ये आप याद रखिएगा। नहीं तो बाद में ऐसा फील होगा कि चार सौ पांच सौ रुपए की बात थी और मैंने रिस्क भी नहीं उठाया, क्योंकि रिस्क है तो इश्क है। तो चलिए गाइज आज के सेशन को खत्म करते हैं। Thank you so much guys, बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले सेशन में, बहुत बहुत शुक्रिया, गुड नाइट।